हलो मेरी प्यारी यूट्य panda family कैसे सब काही टायम से मुझ रिकवेस्ट कर रहे थे के डोसा बनानाने की बसेपी कैजए नहीं कंशी नारहा हुआ मिलकुल करा रहे हैं यह डोसे हमारे और इसमें वही रेशियो मैंने यूज किया है जो कि ठेले वाले यूज करते हैं तो वह चीज आज मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगी और हाँ अगर आपको पास नॉन्स्टिक तार नहीं है जिसमें आप रोटी बनाते हैं वह वाला सब्सक्राइब कीजिए सोनल की रसोई चानल को और बेल आइकन को दुबाईए न्यू रेसिपीज सबसे पहले देखने के लिए डोसा बनाने के लिए सबसे पहले हम बैटर रेडी करेंगे तो एक बड़ा बाउल ले लिए इसमें में ले रही हूं आधा कप उड़त दाल उड़त दाल दो तरीके की आती है चिलके वाली और बिना चिलके वाली यहां पर आपको बिना चिलके वाली लेनी है और बिना चिलके वाली भी दो तरीके की आती है एक साबुत होती है और इस तरीके से एक स्प्लिट होती है आप कोई से भी ले सकते हैं यहां पर जो में र चावल चाहिए अब यहां पर चावल कौन सा लेना है भाई मेरे पास ऐसा कोई साउथ हिंडिन चावल तो था नहीं ना तो यहां पर में पार वोईल चावल यूज़ कर रही हूं जो हम नॉर्मली घर में चावल बनाते हैं खाने के लिए बस वही चावल आपको यूज़ करन अब इन सारी चीज़ों को हमें अच्छी तरीके से धुल लेना है क्योंकि आजकल ना दाल और चावल काफी जादा पॉलिश होकर आते हैं तो इन्हें आप करीब दो से तीन बर अच्छी तरीके से धो लीजिए आप देखेंगे पानी कितना वाइट हो गया है अब दाल और च पानी डाल दीजे और अब इसे हमें सोक करने के लिए रखना है यहां पर में 6 गंटे के लिए इसे अच्छी तरीके से फूलने के लिए रख रही हूं अगर दाल और चावल अच्छी तरीके से नहीं फूलेंगे तो आपका बैटर अच्छी तरीके से फर्मेंट नहीं हो प तो यहां पर मैंने आधा कब पानी निकाल लिया था और बाकी सारा पानी डाल की और बाकी सारा दाल और चावल डाल के इसे मैंने पीस लिया था इसे आपको बिलकुल महीन पीसना है थोड़ा टाइम लग सकता है कि दाल और चावल दोनों ही मिक्षर हैं यहां पर दोनों को प बाने दाने हैं। जैसे कि बारीक वाली सूजी होती है तया पर विलकुल उसी तरीके से यह सुझी महीं तो शीचहा नहीं तो करना भी कुल हलका दर्दरा आपको यह बैटर रखना दें तो आप देख सकते हैं अभी consistency कैसी है, मैंने आधा कब पानी अभी निकाल दिया था, अब इसे आप ढग कर फर्मेंट होने के लिए रख देंगे, अब आप बोलेंगे इसमें आपने नमक तो डाला ही नहीं है, friends इसमें हम अभी नमक बिल्कुल भी नहीं डालेंगे, जब यह अच्छी तरीकी से फर्मेंट हो जाएगा, तब हम इसमें नमक डालेंगे, अगर नमक हम अभी डाल देंगे ना, तो यह जो हमारा बैटरी अच्छी तरीकी से फर्मेंट नहीं हो पाएगा, तो चलिए अब इसे हम ओवरनाइट फर्मेंट होने के लिए रख देते हैं, इसमें आप डाल दीजिए आधी छोटी चमच राई, आधी छोटी चमच इसमें आप डाल दीजिए उरत की डाल, आधी छोटी चमच इसमें मैं भूने चने डाल रही हूं, आप चाहे तो चने की डाल भी डाल सकते हैं, एक हरी मिर्च को मैंने कट कर लिया है, वो मैं कर लीजिए और उसकी बाद यहां पर में डाल देती हो बिल्कुल एक चुछाई चोटी चमच हल्दी यहां पर जो हमें फिलिंग चाहिए उसका मुझे ना लाइट लेमन येलो कलर चाहिए इसलिए में जादा अल्दी नहीं डालूंगी हल्दी को तेल में मिक्स करने के बाद इसमें में डाल दूँगी आलू यहां पर मैंने तीन उबले हुए आलू ले लिये हैं आलू आपको गरम नहीं लेने हैं जब आलू उबाल ले उसके बाद इसे फ्रिज में रख दे जब थंडे हो जाए उसके बाद इसे आप यूस करें फिलिंग बनाने के लिए अब प्याजर चमाटर को इस तरीके से डालना है इसे हमें तेल में सौटे नहीं करना नहीं फ्रेंट्स बिल्कुल भी नहीं करना है अब इसमें में डाल देती हूं एक छोटी चमच नमग आपने स्वाल नुसार कम्याजादर कर सकते हैं अब यह सारी चीजों को अच्छी तरीक के लिए रख दीजे तो प्याज है वो हलकी सी स्वेट हो जाएगी और उसका जो कच्छा पन है वो चला जाएगा तो देखें पांच मिनिट हो चुके हैं यह जो हमारी फिलिंग है वो बिल्कुल बनके रेडी है थोड़ा सा मिक्स करें और फिर मैं इसमें डाल देती हूं से बाली कटकी हुई हरी धन्या पती और अच्छे से मिक्स कर लीजे और यह लीजे आपकी दोसा की फिलिंग बनकर बिल्कुल रेडी है बहुत जादा यामी लगती है बिल्कुल वैसे ही जैसे की रेस्टरॉन वाले डोसे की होती है बिल्कुल वही टेस्ट है इस फिलिंग तरीके से फर्मेंट हुआ है अब मैं आपको ना स्पून से हटा कर दिखाती हूं कितनी जाली दिख रही है और बैटर हमारा काफी जादा हलका हो गया है क्योंकि अभी गर्मी का सीजन है तो बैटर को फर्मेंट होने में 12 घंटे से कम ही लगते हैं अगर आप इसे थंड के सी इन जे अभी जो बैटर है यह इडली के लिए तो पर्फेक्ट है लेकिन क्योंकि यहाँ पर हम बनाने वाले हैं डोसा डोसा बनाने के लिए हमें थोड़ा पतला बैटर चाहिए होता है जो स्टार्टिंग में मैंने आधा कप पानी निकाला था न वही मैंने यहाँ पर डा कैसी होनी चाहिए बिल्कुल इस तरीके की फ्लोइंग कंसिस्टेंसी रखनी है आपको अपने डोसे बैटर की अब इसमें पानी कम यह जादा हो सकता है डिपेंडिंग अपॉन कि आपका चावल और डाल जो आपने ली है वह किस तरीके की है चलिए बैटर रेडी है बना लेत आपका डोसा कभी भी अच्छा नहीं बनेगा यहां पर गैस की फ्लेम हाई रखी होई है मैंने और तवा अच्छी तरीके से गरम हो गया है फ्लेम आ रहे है तवे से अब तवे कुना हमें हलका सा थंड़ा करना है उसे थंड़ा करने के लिए यह अपको गैस की फ्लेम लो बैटर डालना है और इसे तरीकेसे गुल गुल घुमाते हुए आपको फहला लेना है कोशिश करैं पतला दोसा बनाएंगे तो और जो डोसा है वो अच्छा क्रिस्पी बनकर निकलेगा जब डोसा का बैटर आपको लगे कि हाँ अच्छी तरीके से सूख चुका है तो ऊपर से आप डाल दीजे करीबन एक छोटी चमच तेल ताकि डोसा आपका असानी से निकल आए थोड़ा अच्छा क्रिस्पी बन आ ज दिख चुका है फाइनली मैं इसमें डाल देती हूं फिलिंग हमारी और बस टोसे को आप तवे से निकालिए और इस तरीके से इसे रोल कर लीजिए देखिए कितना बढ़िया डोसा बना है ना डोसा बनाना कोई रॉकेट साइंस नहीं है बहुत ही जादा इजी है आम भी गरों में असानी से इसे बना सकते हैं बस कुछ बाते ध्यान रखनी होती है तो चलिए यह जो डोसा हमने बनाया था वो मैंने प्रेट में रख लिया है अब उसी तवे में वापस से आप पानी का चीटा मालिए ध्यान रखें गैस की फ्रेम हाई ही रहनी चाहिए हमेशा न प्रेना है और जब डोसा सिख जाए तो बस असे निकाल लीजे और पानी का चीटा हम इसलिए मारते हैं क्योंकि अगर आपका तवा बहुत जादा गरम होगा तो आप ना डोसा बैटर को अच्छी तरीके से तवे पर नहीं फिला पाएंगे तो इसलिए हम हाई फ्लेम पे तवे पर चीटा मारते हैं पानी का तो चलिए यहां पर मैंने कुछ डोसे बनाकर रेडी कर लिये हैं अब बारी आती है जो आइरन के तवा होता है ना हमारे पास उसमें हम डोसा कैसे बनाएं जो फ्लैट वाला होता है वो तो सभी के पास होता नहीं है भाई मेरे पास भी मेरे पास तो यही है आईरन का तवा जिसमें हम रोटी बनाते हैं एक कटोली में मैंने यहाँ पर थोड़ा सा पानी ले लिया है इसमें मैं डाल दूँगी एक चमच तेल और इस पानी का यूज़ करेंगे हम तवे में छीटा मारने के लिए गैस के फ्लेम में हाई रखी होई थी तवा अच्छा गरम हो गया है तो बस इसमें आपना पानी का चीटा मार दीजिए और उसे एक नैपकिन से पोच दीजिए और फिर इसमें एक चमच डालें डोसा का बैटर और उसे बिलकुल वैसे ही आपको फिलाना है जैसे कि आपने न दोसा सेक लेना है जैसे कि आपने नौंश्टिक तवे में सेक था अब जब आप ड्रोप बनाएं तो आपको ध्यान रखना है कि आपको धुला धुला या आइन का तवा नहीं लेना है उस अदिशों के तवे में आप करीब न 2-3 पराथे पहले सेक ले या फिर एक टैंक कि उसमें आप रूटियां से लूइंब इससे क्या होता है कि आपका जो तवा होता है बिल स्प्रेश नहीं होता है यूज किया कर आया होता है ऐसे से में डोसे से निकल गया है हाँ हरका 지ल गया था क्योंकि मेरा ध्यान इधर कर ऊधर हो गया था क्योंकि आपको इधर को फ्रेर नहीं करना है याधर दोसा सिखने में माट 2-4 मिन कर लिए यहां पर मैंने स्थांबर बनाई ती साथ में नारियल की सटनी बनाई थी वैसा जैसे कि ठेले वाले रेस्टराउंड वाले सर्फ करते हैं और बस लीजिए हमारा डोसा बि गरम गरम करार रोड़ी है अब इसे नहीं आपको तोड़ कर दिखाती हूँ, यह देखे कितना क्रिस्पी है, आवास आप सुनी पा रहे होंगे, बिल्कुल इस सिंपल सी रेसिपी को अपने घर में ट्राइ कीजिए, कम इंड्रीडियंट से बनी है, लेकिन बहुत जादा बढ़िया रेसिपी है, तो आ ऑर में एंड्रीडियंट नियुटिय।